आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Gk Classes 1972 और मैं आपके लिए लेकर आया हूं Rpsc 2nd grade अंग्रेजी विषय के Result और Cut-Off मार्क्स से रिलेटेड अपडेट। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर के द्वारा ये 8 सितंबर 2023 की लेटेस्ट अपडेट है वरिष्ठ अध्यापक यानी 2nd grade teacher अंग्रेजी विषय के Result से रिलेटेड। आरपीएससी के द्वारा 2nd grade bharti 2022 विषय अंग्रेजी का Result जो है वो जारी कर दिया गया है। पूरी डिटेल देखिए। माध्यमिक शिक्षा विभाग हेतु वरिष्ठ अध्यापक सीनियर टीचर प्रतियोगी परीक्षा 2022 के अंतर्गत अंग्रेजी विषय के पदों हेतु आयोग द्वारा ग्रुप बी के प्रथम प्रश्न पत्र जीके तथा द्वितीय प्रश्न पत्र अंग्रेजी की लिखित परीक्षा ऑब्जेक्टिव टाइप क्रमशः दिनांक 30/7/2023 तथा दिनांक 23/12/2022 को आयोजित की गई थी। उक्त परीक्षा के फलस्वरूप टीएसपी एवं नॉन टीएसपी क्षेत्र हेतु विज्ञापित पदों के विरुद्ध निम्नलिखित रोल नंबर वाले अभ्यर्थियों को पात्रता की जांच हेतु विचारित सूची provisional list of candidates for eligibility checking में अस्थायी रूप से सम्मिलित किया जाता है। तो ये अंग्रेजी विषय का क्या है, प्रोविजनल Result है, यानी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के पश्चात जो है फाइनल Result जारी किया जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं, ये रोल नंबर है टीएसपी एरिया के, Rpsc 2nd grade अंग्रेजी विषय टीएसपी एरिया के उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के ये रोल नंबर हैं। ये आप देख सकते हैं पूरी डिटेल के साथ में। टोटल जो अभ्यर्थी हैं टीएसपी एरिया के वो हैं 143, ठीक है। इसके बाद में ये आप देखिए, ये नॉन टीएसपी एरिया के हैं, ये नॉन टीएसपी एरिया के हैं, गैर अनुसूचित क्षेत्र के उत्तीर्ण जो अभ्यर्थी है उनके रोल नंबर हैं। तो आप सभी कैंडिडेट्स को मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई और आपके उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएं, ठीक है। और जिन अभ्यर्थियों का इस एग्जाम के अंदर प्रोविजनल लिस्ट में सिलेक्शन नहीं हो पाया है उनको निराश होने की आवश्यकता नहीं है। आप मेहनत करते रहें, ईश्वर आपको एक न एक दिन निश्चित रूप से सफलता प्रदान करेगा। अगर आप लगातार सतत परिश्रम करते रहेंगे, मेहनत करते रहेंगे, अपने लक्ष्य को जो है एक दिन जरूर आप प्राप्त कर पाएंगे, ऐसी मेरी ईश्वर से दुआ है। तो ये आप देख सकते हैं, ये नॉन टीएसपी एरिया के उत्तीर्ण जो अभ्यर्थी हैं उनके रोल नंबर हैं, इनको प्रोविजनली जो है उत्तीर्ण घोषित किया गया है, ठीक है। आरपीएससी के द्वारा इनका फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का कार्यक्रम जारी किया जाएगा और फिर इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा काउंसलिंग के जरिए, और उसके पश्चात डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के अंदर जो योग्य अभ्यर्थी पाए जाएंगे उनका फिर फाइनल जो Result है वो आरपीएससी के द्वारा जारी किया जाएगा। ठीक है, तो ये नॉन टीएसपी एरिया के अभ्यर्थियों के आप रोल नंबर देख सकते हैं। इसके बाद में अपन बात करेंगे Cut-Off मार्क्स की। तो ये देख सकते हैं टोटल जो अभ्यर्थी हैं वो कितने हो गए, ये हो गए तीन हज़ार दो, तीन हज़ार दो अभ्यर्थी। ठीक है, अब देखिए यह सूची चयन प्रक्रिया में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों की अभ्यर्थिता सुनिश्चित किए जाने के क्रम में केवल दस्तावेज सत्यापन के उद्देश्य से है तथा यह चयन सूची वरीयता सूची नहीं है। अंतिम रूप से सफल अभ्यर्थियों की सूची दस्तावेज सत्यापन के पश्चात जारी की जाएगी। जो मैंने आपको अभी बताया है, दस्तावेज सत्यापन का कार्य काउंसलिंग के माध्यम से किया जाएगा। अतः अभ्यर्थी अपना विस्तृत आवेदन पत्र भरकर काउंसलिंग के समय उपस्थित होवें। काउंसलिंग के विस्तृत कार्यक्रम के संबंध में आयोग की वेबसाइट एवं अन्य माध्यम से यथासंभव पृथक से सूचित कर दिया जाएगा। तो ये जो अभ्यर्थी हैं टोटल नॉन टीएसपी और टीएसपी एरिया के, जिनका प्रोविजनल Result जो है वो आरपीएससी ने जारी किया है, इनको क्या किया जाएगा, दस्तावेज सत्यापन के लिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आरपीएससी के द्वारा काउंसलिंग कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। तो काउंसलिंग की सूचना आरपीएससी के द्वारा अलग से आपको प्रदान की जाएगी। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगी वो आपके पास में आ जाएगी। अगर टेलीग्राम चैनल को आप सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो हमारा टेलीग्राम चैनल है Gk Classes 1972, वहां पर भी आरपीएससी से रिलेटेड सारी पीडीएफ जो है वो आपको उपलब्ध हो जाएगी। इसके बाद देखिए, आयोग द्वारा अभ्यर्थियों की पात्रता की जांच विज्ञापन की शर्तों या नियमों के अनुसार की जाएंगी। पात्रता की समस्त शर्तें नियमानुसार पूर्ण नहीं करने वाले अभ्यर्थियों की पात्रता आयोग द्वारा रद्द कर दी जाएगी तथा पात्र पाए गए अभ्यर्थियों में से ही नियमानुसार मुख्य चयन सूची एवं आरक्षित सूची जारी की जाएगी। ठीक है, तो जो विज्ञापन जारी किया गया था भर्ती परीक्षा का, उस विज्ञापन के नियम और शर्तों के अकॉर्डिंग जो है अभ्यर्थियों की पात्रता की जांच की जाएगी और जो पात्रता की समस्त शर्तें पूरी करेंगे उन अभ्यर्थियों को जो है फाइनली रूप से क्या किया जाएगा, उत्तीर्ण घोषित कर दिया जाएगा। उनकी मुख्य चयन सूची जारी कर दी जाएगी और वेटिंग लिस्ट जो है वो जारी कर दी जाएगी। ये आप देख सकते हैं टीएसपी एरिया की Cut-Off मार्क्स। ठीक है, ये टीएसपी एरिया की Cut-Off मार्क्स है। जो जनरल कैटेगरी है तो इसके अंदर सामान्य जो Cut-Off मार्क्स रही है वो दो सौ तीन पॉइंट तिरानवे रही है। एससी जो कैटेगरी है इसकी जो सामान्य Cut-Off मार्क्स रही है वो एक सौ इक्यानवे पॉइंट पच्चीस रही है। एसटी की जो सामान्य Cut-Off मार्क्स है वो एक सौ बयासी पॉइंट चौरासी रही है। ठीक है, ये हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन का मतलब होता है क्षैतिज आरक्षण, यानी आरक्षण के अंदर आरक्षण। जैसे अक्स सर्विसमैन है, विकलांग वगैरह है, ठीक है, इस पर स्पोर्ट्समैन है, उनकी जो कैटेगरियाँ होती है अलग अलग, उनको जो है और आरक्षण के अंदर आरक्षण प्रदान किया जाता है। तो इन कैटेगरियों के अंदर कोई भी अभ्यर्थी जो है वो उपलब्ध नहीं था। एनए का मतलब है नॉट अवेलेबल। नॉट अवेलेबल का फुल फॉर्म जो है वो आपको आगे बताऊंगा मैं आपको। अब ये देखिए आप cut off marks non TSP area की, यानी गैर अनुसूचित क्षेत्र यानी सामान्य जो है वो Cut-Off मार्क्स कितनी कितनी रही है अलग अलग कैटेगरी की। देखिए जनरल की जो Cut-Off मार्क्स है वो है दो सौ तिरानवे पॉइंट सत्तानवे, ई डब्ल्यू एस की जो सामान्य Cut-Off मार्क्स है वो दो सौ उनसठ पॉइंट चौवन, एस सी की जो सामान्य की Cut-Off मार्क्स रही है वो दो सौ बाईस पॉइंट चौरानवे, एस टी की जो सामान्य Cut-Off मार्क्स रही है वो एक सौ सत्तासी पॉइंट जीरो छः रही है। और इसके बाद देख सकते हैं ओबीसी की जो Cut-Off मार्क्स रही है वो दो सौ बहत्तर पॉइंट चौरासी रही है। एमबीसी की जो सामान्य Cut-Off मार्क्स है वो दो सौ चार पॉइंट पैंसठ रही है और सहरिया की जो सामान्य Cut-Off मार्क्स है वो नॉट अवेलेबल, ठीक है। और ये इधर जो है Cut-Off मार्क्स की डेट ऑफ बर्थ दी हुई है सब जगह, है ना, डेट ऑफ बर्थ। इसका मतलब क्या है, date of birth cut off marks का मतलब ये है, अगर आप नए हैं चैनल पर आपको पता नहीं तो मैं आपको बता देता हूं कि मान लीजिए एक ही कैटेगरी के अंदर दो या दो से अधिक अभ्यर्थी जो है उनके समान Cut-Off मार्क्स आ जाते हैं, उस सिचुएशन में आरपीएससी के द्वारा अधिक डेट ऑफ बर्थ वाले अभ्यर्थी को वरीयता प्रदान की जाती है, ठीक है। और ये आप देख सकते हैं नॉन टीएसपी एरिया का हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन का Cut-Off मार्क्स यानी क्षैतिज आरक्षण का Cut-Off मार्क्स, जिसमें आप अलग अलग कैटेगरी की आप देख सकते हैं। ये एक सर्विसमैन की है, ये अलग अलग कैटेगरी है, इनकी आप देख सकते हैं। एनए का मतलब देखिए यहाँ पर एनए से तात्पर्य candidates not available due to minimum qualifying marks as per service rule, यानी सर्विस रूल के अकॉर्डिंग जो मिनिमम योग्यता चाहिए पास होने के लिए, मिनिमम मार्क्स जो चाहिए ना, वो इस कैटेगरी के अंदर अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं थे, इस वजह से यहाँ पर एनए लिखा हुआ है। तो दोस्तों ये थी आपके लिए Rpsc 2nd grade भर्ती परीक्षा 2022 विषय अंग्रेजी के Result और Cut-Off मार्क्स से रिलेटेड अपडेट। इसी प्रकार के लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।